दोस्तों स्वागत है आप सबका एक बार फिर से diploma holders पर। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रेल विकास निगम लिमिटेड की तरफ से डिप्लोमा और बी बी टेक वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी है, आपकी डायरेक्ट भर्ती रहेगी, कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा और ना तो यहाँ पर कोई आपकी एग्जामिनेशन फीस लगेगी। बाकी की जानकारी हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि रेगुलर फॉर्म में आपको जॉब्स अपडेट मिलते रहें। इसके साथ ही आप टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका रेल विकास निगम लिमिटेड की तरफ से निकाला गया है। ये संस्था आपकी मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर में आती है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इंटरप्राइजेज है। यहाँ पर आप लोग एडवर्टीजमेंट नंबर देख सकते हैं। यहाँ पर आपकी अलग-अलग पोस्टों पर वैकेंसी रहेगी, जहाँ पर बी बी टेक और डिप्लोमा वाले अप्लाई कर पाएंगे। इन सभी पोस्टों में अप्लाई करने के लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं आपकी वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सीनियर एसएचई मैनेजर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने डिप्लोमा किया है इंजीनियरिंग की किसी भी ब्रांच में और उसके साथ ही आपने एडवांस डिप्लोमा किया है सेफ्टी मैनेजमेंट में, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। डिप्लोमा वालों से यहाँ पर मिनिमम फाइव ईयर का और डिग्री वालों से यहाँ पर मिनिमम तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्लानिंग मैनेजर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, आपके पास टेन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट इंजीनियर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी एक पोस्ट पर वैकेंसी रहेगी। अगर आपने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है प्लम्बिंग इंजीनियर के लिए। क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, आपके पास फाइव ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सर्वेयर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी दो पोस्टों पर वैकेंसी है। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास फाइव ईयर का या फिर एट ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है डिप्टी प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए। अगर आपने बी बी टेक किया है Civil इंजीनियरिंग में, आपके पास टेन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है डिप्टी प्रोजेक्ट मैनेजर लॉन्चिंग के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में और आपके पास मिनिमम टेन ईयर का या फिर फिफ्टीन ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। लास्ट की वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है deputy project manager viaduct, deputy project manager casting yard के लिए। अगर आपने बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में और मिनिमम आपके पास इतना एक्सपीरियंस है, आप लोग यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे।
तो जिन भी दोस्तों ने हमारे बी बी टेक या फिर डिप्लोमा किया है Civil इंजीनियरिंग में, मिनिमम आपके पास इतना एक्सपीरियंस है, आप इन पोस्टों के लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो इसके लिए आपको ये वाला एप्लीकेशन फॉर्म लेना है। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आपको बहुत अच्छी तरीके से फिलअप करना है और उसके साथ में आपके जितने भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट हैं उन सबको आपको सेल्फ टेस्ट करना है और आपको पहुंच जाना है इनके ऑफिशियल एड्रेस पर। इंटरव्यू यहाँ पर आपका होने वाला है नई दिल्ली में 1 और 2 अप्रैल को। जो बेसिकली यहाँ पर आपकी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर रहने वाली है। इनिशियली अपॉइंटमेंट यहाँ पर आपकी 3 साल के लिए रहेगी, बाकी से आपकी परफॉर्मेंस और रिक्वायरमेंट के हिसाब से आगे एक्सटेंड किया जाएगा। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, शुक्रिया।